इन दौर के हिरा नगर थाना क्षेत्र में रहने वाली दसवी क्लास की छात्रा ने फासी लगा कर आत्म हत्या कर ली फिलहाल पूरे हिमामले में पुलिस जांच परताल में जुटी है पूरा मामला हिरा नगर थाना क्षेत्र का है हिरा नगर थाना क्षेत्र में रहने वाली हिमा लोखंडे ने फासी लगा कर आत्म हत्या कर ली बताया जा रहा है कि वह हिरा नगर शेत्र में रहने वाले चाचा निलेश के घर पर दो सालों से रहे कर पढ़ाई कर रही थी के फंदे पर जूलती हुई मिली इसे के साथ परीजनों ने पुलिस को इस बात की भी जानकारी दी कि हेमा के पिता दिनेश के दो बेटे हैं जो उनके साथ रहते हैं और वहां द्वार का पूरी इलाके में गेरात चलाते हैं हेमा की चार चचेरी बहन है वही पुलिस को जानक कारी देते हुए बताया कि हेमा जादा किसी से बात नहीं कर रही थी और अकेले ही रहती थी फिलाहल किसी तरह का कोई सिवसाइड नोट भी नहीं मिला है और पुलिस परीजनों के बयान के मुताब एक जाच परताल में जूटी है है कि तो चारो भति ये बराबरी कि होई स्कुल पढ़ती थी दर्श्य में पढ़ती थी सर मगब कुछ ऐसा क्या पता क्या दिमांग बेठा थोड़ी घुस्ट्र कि सम्कीती दादा दादी चिल्ला देते थे तो उस्सा कर लेती थी खाना नहीं खाती थी सो जाती थी अगरी ब तक तो वो मिन चुकी थी इनको बच्ची उनको मेरी छोटी भतीजी उनको क्या करा बच्ची लगा लिए सर पुलिस वाले ख़ड़े थे हुए उससे समय बच्ची का नाव है इमापीता दिनेश लोकंडे है उमर 16 साल है और निवासी गनेश नगर की निनेवाले है लड़की प्टाइय करते थी और फॉत्टी वाद उनको शांड़े लेडिति असली अक्रगवरे पासो लगाई के यों गुत्ता किया दाधाला कॉं अमें ये बता थे बताया कि पट्ची उनको बच्चा कर गुकी फॉत्ती बच्ची सीनको कि उनको नसा किया विशन के है यह झाल